Hello friends, मैं हूं आरती और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Arti lal ki duniya। आज मैं आपके लिए बहुत ही इजी तरीके से बनने वाली mango cake की रेसिपी लेकर आई हूं। इसे मैंने बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही जल्दी बनाकर आपको दिखाया है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगने पर वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिए। तो चलिए आइए हम बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम आम ले लेंगे। यहाँ मैंने दो आम का पल्प निकाल के रखा है और इसी का हम पहले तैयारी करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए मैंने एकदम बारीक पेस्ट बना लिया है और अब हम यहाँ पैन में इसे गर्म होने चढ़ा देंगे। यहाँ मेरा पैन पहले से ही गर्म है और इसमें मैंने पल्प को डाल दिया और उसी के हिसाब से यहाँ मैंने आधे कप के करीब चीनी डाल दिया है। और अब हमें इन दोनों को अच्छे से मेल्ट करना है। ये हमारा मैंगो ग्लेज बनकर तैयार है और जब ये ट्रांसपेरेंट हो जाए तो हमें इसे गैस पर से उतार देना है। और ये देखिए एकदम इसे हमें ठंडा होने के लिए रख देना है। और यहाँ मैंने एक कढ़ाई रखी है जिसमें हम केक को बनाएंगे। यहाँ मैंने अवन का इस्तेमाल नहीं किया है, हम कढ़ाई में ही केक बनाएंगे। और अब हम एक बर्तन में एक कप के करीब दही ले लेंगे। ये मेरा घर का नॉर्मल दही है और ये खट्टी बिल्कुल भी नहीं है। और अब अब मैंने यहाँ पर आधे कप के करीब चीनी लिया है। उसी कप से जिससे मैंने दही को नापा था उसी से हम आधे कप या छः टीस्पून के करीब चीनी ले लेंगे। और इसमें मैंने आधा कप ही तेल डाला है। ये मेरा रिफाइंड ऑयल है। हमें ऐसा तेल इस्तेमाल करना है जिसमें कोई भी खुशबू ना हो। और अब हम सूजी ले लेंगे। यहाँ मैंने सूजी से ही केक बनाया है। ये मेरा दो कप के करीब सूजी है, जिस सूजी कप से मैंने दही को नापा था। और दो कप सूजी लेके हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। इसे एकदम बारीक आप पीस लें। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी हो तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम अपने दही में सूजी को मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए मैंने इसमें मिला दिया है। अब हम इसे मिक्स करने से पहले इसमें कुछ और चीज़ें भी मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने हाफ टी स्पून के करीब बेकिंग पाउडर मिलाया है और वन फोर्थ टी स्पून के करीब ही मैंने बेकिंग सोडा मिलाया है। और दोनों को हमें अच्छे से कट फोल्ड की हेल्प से मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा ओवर बीट ना करें, एकदम हल्के हाथों से ही हमें मिक्स करना है। और अब मैंने यहाँ पर आधे के करीब ग्लेज़ को भी डाल दिया है। यहाँ मैंने ग्लेज़ थोड़ा सा बचा कर रखा है जिससे कि हमारा केक अच्छे से डेकोरेट हो सके। और ये देखिए मैंने आधे से ज़्यादा मिक्स कर दिया है केक में और थोड़ा सा उठाकर रख दिया है। और अब हमें इसे कट फोल्ड की हेल्प से ही मिक्स करना है।
अब हम इसमें थोड़े से मैंगो क्यूब्स भी मिला देंगे, जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा और देखने में और खाने में दोनों में बहुत अच्छा लगेगा। तो हमें इसे छोटे छोटे क्यूब्स में कट करके डालना है और वैसे ही हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है। और यहाँ मैंने अपनी केक टीन को तैयार करके रखा है। यहाँ मैंने एक पेपर को बीच नीचे की साइड में अच्छे से बटर पेपर की तरह यूज़ किया है। और अब हम इसमें बैटर को डाल देंगे और जब बैटर पूरा चला जाए तब हम इसे हल्के हाथों से टैप कर लेंगे, जिससे कि कोई भी एयर ना रहे। और अब हम इसमें ऊपर से भी मैंगो क्यूब्स को थोड़ा सा डाल देंगे, जिससे कि ये देखने में अच्छा लगने लगेगा। और ऐसे ही इसे हमें अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। आप चाहें तो कोई भी और फ्लेवर भी इसमें डाल सकती हैं। यहाँ मैंने इसे मैंगो का ही फ्लेवर दिया है। और अब हम अपनी कढ़ाई को देख लेते हैं। यहाँ हमारा कढ़ाई पहले से प्री हीट हो चुका है और अब हमें इसे संभाल के रख देना है और हाथ को बचाते हुए आप रखें, जिससे हाथ ना जले। लगभग पैंतीस मिनट बाद मैंने यहाँ पर इसे खोल कर देखा है और ये देखिए मेरा केक बिल्कुल तैयार है और बहुत ही फ्लफ़ी बनकर तैयार हुआ है। देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। और अब हम इसमें अपने चाकू को डालकर देखते हैं और चाकू बिल्कुल एकदम सही निकला है, जिसमें कुछ भी नहीं लगा है। तो समझ जाइए केक आपका बिल्कुल तैयार है। और अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दी है और केक को बाहर रखकर हमें इसे ठंडा कर लेना है, तभी इसे पलटेंगे। पहले इसे ना पलटे वरना टूट जाएगा। और अब हम थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए इसकी तैयारी कर लेते हैं। अब हम एक मिक्सी जार में ओरियो बिस्किट को तोड़कर डाल देंगे। यहाँ मैंने क्रीम के साथ ही ओरियो बिस्किट को डाला है। और अब हम डेयरी मिल्क चॉकलेट को ले लेंगे और उसे मैंने पैकेट में ही मेल्ट कर लिया था गर्म पानी में, और इसको हमें बिस्किट के ऊपर पलट देना है। और अब हम इसमें एक चम्मच के करीब चीनी डाल देंगे और एक चम्मच के करीब ही हम इसमें दूध डालेंगे और इसे हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। और एकदम बारीक जब ये पिस जाए तो ये हमारे क्रीम का काम करेगा। अब हम इसे पाइपिंग बैग में पलट देंगे। यहाँ मैंने दो पाइपिंग बैग का इस्तेमाल किया है और एक मैंने पतले के लिए रखा है और एक मोटे डिज़ाइन के लिए रखा है। तो अब हमें इसे पलट देना है इसमें और फिर हम इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। और इधर हमारा केक भी ठंडा हो गया है, इसे मैंने अच्छे से पलट लिया है। और ये देखिए ऊपर से मैंगो डालने की वजह से ये कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में और बहुत ही फ्लफ़ी बनकर तैयार हुआ है। और अब हम इस पर थोड़ी सी मैंगो ग्लेज डाल देंगे, जिससे कि ये देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा।
आप चाहें तो इसे सिंपल ऐसे भी केक खा सकती हैं। अगर थोड़ा बहुत डेकोरेट करना चाहें तो इसे डेकोरेट करके भी हम खा सकते हैं। तो चलिए आइए हम जो सिंपल तरीके से हो सकता है उसे डेकोरेट करेंगे। और यहाँ पर मैंने अपना पाइपिंग बैग ले लिया है और उससे मुझे जो भी डिज़ाइन समझ में आ रही है मैंने इसे सजाया है। तो आपको जो भी डिज़ाइन अच्छा लगे आप वो बनाएं। और मेरे डिज़ाइन मैंने अपने हिसाब से बनाई है और इसे मैंने फादर्स डे के लिए बनाया था बच्चों के लिए, जिससे कि बच्चे इसे सेलिब्रेट कर सकें। तो इस पे मैंने I love dad लिखा है। और अगर आपके यहाँ किसी का बर्थडे हो तो आप इस पर बर्थडे के विश के लिए लिखें हैप्पी बर्थडे। तो आपको ये मेरा सिंपल सा और इजी तरीके से बनने वाला केक कैसा लगा, वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आपको ये मेरा सिंपल सा और बहुत ही जल्दी बनने वाला केक अच्छा लगा हो तो ऐसे ही मेरे आगे आने वाली वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। और ये देखिए मैंने इस पर थोड़ा सा स्प्रिंकल डालकर इसे और भी खूबसूरत बना दिया है। तो चलिए आइए हम इसे काट कर देखते हैं। और ये देखिए कितना soft और इजी तरीके से ये कट गया है। और ये देखिए ये अंदर से भी बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है।
तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक बार इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि मैंगो सीजन में मैंगो केक बनाना तो बनता है। तो ऐसी ही टेस्टी और अच्छी वीडियो के साथ हम अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।